हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Adda247 पर Vaibhav Srivastava के साथ, और उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों नमस्कार, आज ये वेरी वेरी गुड इवनिंग और आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। ठीक है, तो गाइज आज ये जो जितने भी हमारे नए दोस्त हैं, अगर उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लाइव नोटिफिकेशन क्लासेस की मिलते रहे यार टाइम टू टाइम। ओके, और आ, दोस्तों आपको बता दें, आप cbo के बैच को ज्वाइन कर सकते हो और आपका ये बैच जो है वो इस, इस, आ, अभी स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, आपको इनरोल कराने के लिए आपको ये कोड लगा के इनरोल कराना पड़ेगा फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट। अगर आप मैक्सिमम डिस्काउंट ग्रैब करने के लिए आप अगर ये कोड लगाते हो तो आपका ये बैच विथ इंटरव्यू आपको 3500 में अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, आपको जाना है Adda247.com पर, देन वहाँ पर cbo के आइकन को सेलेक्ट करना है, देन वहाँ पर बैच को सेलेक्ट करना है, देन आपको पे करते समय इस कोड को लगा लेना है। ओके, और दोस्तों अभी हम लोग बात करने वाले हैं टॉप 10, अ, इंपॉर्टेंट MCQs के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आइए, क्या है कि आज जो ये जो क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन आए थे उसके ऊपर बेस करके, सेम ये क्वेश्चन आया नहीं थे बट इसी के जैसा मिलता जुलता क्वेश्चन था, उसी के ऊपर बेस्ड करके आज से हम आप आज ही आज हम लोग टॉप 10 क्वेश्चन हम लोग आपसे डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, which of the following is a fully owned subsidiary of RBI। दोस्तों इसमें फुल्ली ऑन्ड सब्सिडरी कौन है RBI का? किसका? RBI का फुल्ली ऑन्ड सब्सिडरी कौन है? ठीक है, तो दोस्तों RBI की बात, बात, बात करते हैं तो RBI के 5 फुल्ली ऑन्ड सब्सिडरीज हैं। कितने? तो guys there are five, five fully owned subsidiaries हैं RBI के। वो 5 कौन कौन से हैं दोस्तों? तो आपको याद रखना है यहाँ पर, एक का नाम है DICGC, ठीक है, एक का नाम होगा यार यहाँ पर, ठीक है, आपका, आ, B R B N M P L, B R B N M P L, और एक का नाम होगा, ठीक है, रेबिट, एक का नाम होगा इफ्टास, ठीक है, और एक का नाम होगा R B I H, R B I H। तो दोस्तों DICGC, B R B N M P L, ReBIT, IFTAS और आरबीआईएच। ठीक है, तो गाइज इतने पॉइंट्स आपको यहाँ पे याद करना। तो RBI के कितने सब्सिडरीज हैं? तो यार यहाँ पर 5 है। तो आपके यहाँ पे क्वेश्चन है fully owned subsidiary of RBI, fully owned subsidiary कौन है RBI का? NHB, DICGC, BRBNMPL, all of the above. देखो एनएचबी है नहीं, एनएचबी किसी टाइम पर RBI का सब्सिडरी हुआ करता था बट अभी भी नहीं। अभी ये किसके द्वारा, किसका, किसके अंडर में है? फुल्ली ऑन्ड बाई, ऐसा आता fully owned by government of India. ठीक है, डीआईसीजीसी इसका फुल्ली, uh, ऑन सब्सिडरी है, बीआरबीएनएमपीएल इसका फुल्ली ऑन्ड है। तो ऑल ऑफ द एबव होगा नहीं, बचा क्या? B and C, option E is the correct answer दोस्तों, यहां पर आपको याद रखना है। अगला पॉइंट, अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, क्या है दोस्तों? Which of the following is a credit information company in India. ठीक है, इनमें से क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी कौन है इंडिया की? ठीक है, इंडिया की which of which one of the following is a credit information company in India. निम्नलिखित में से कौन भारत में एक क्रेडिट सूचना कंपनी है? केयर, ओनिकरा, सिबिल, इकरा या फिर नन ऑफ द एबव। इनमें से कौन है? तो दोस्तों इसका अगर हम बात करते हैं तो इनमें से आपका है सिबिल। ठीक है, सिबिल की बात करें, इसका पूरा नाम है credit information bureau of India limited. Credit information, ठीक है, bureau of, of India limited, of India limited, ठीक है, सिबिल। सिबिल की बात करते हैं दोस्तों, ये इंडिया की पहली क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी है। ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने सिबिल। गाइज आपने देखा होगा, हम लोग, आप भी, आप, आप सभी बैंकर हो और आपने गौर किया होगा कि अगर आप जब भी आप लोग जाते हो, आ, कोई कस्टमर आता है आपके पास, तो आप उसको बोलते हो कि सर अपना आप पैन नंबर देना और आपकी सिबिल चेक करते हैं हम, आप पैन नंबर दिखाना, हम आपकी सिबिल चेक करते हैं। सिबिल दोस्तों क्या होता है, यह आपका हमारे क्रेडिट का इंफॉर्मेशन देता है कि जो कैंडिडेट है वो ट्रस्टवर्दी है या नहीं, यानी कि कहीं इसने ऐसा तो नहीं है कि लोन लिया है और लोन चुकाया ना हो। ठीक है, तो वो सारी चीजें हमारा किससे कवर होता है, यानी हम लोग किससे कवर करते हैं, पैन नंबर से। ये चीज यानी कि पता करते हैं, not cover actually it's confirm करते हैं कि सब कुछ सही है। कोई सा भी छोटा सा ईएमआई करने जाओगे तो सिबिल चेक किया जाएगा आपका। ठीक है, अच्छा दूसरा पॉइंट क्या है, सिबिल कितने डिजिट का होता है, तो आपको याद ना 3 डिजिट का, और कितना मैक्सिमम, तो 900, मैक्सिमम कितने, तो 900 का होता है, यानी मैक्सिमम। ठीक है, और सबसे बेस्ट सिबिल यानी कह सकते हैं एन एवरेज आपको लोन कब तक दिया जाता है, कब कितने सिबिल पर अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाता है, 750 से 900 के बीच में आपको अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाता है। यहां पर आप कभी आप लोग जानते होंगे अलग अलग बैंक का अलग अलग रूल हो सकता है यहां पर, बट आपको अपडेट रखना है यहां पर। अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पर दोस्तों, अंडर RBI, ध्यान सुनिएगा, under RBI NEFT system what is the maximum limit of individual transactions presently. दोस्तों RBI एनईएफटी प्रणाली के तहत वर्तमान में व्यक्तिगत लेन की अधिकतम अधिक लेन देन की अधिकतम सीमा क्या है? एनईएफटी की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, एनईएफटी की बात करते हैं। ठीक है, इसका पूरा नाम क्या है, national electronic fund transfer, national electronic fund transfer, national electronic fund transfer, ठीक है, एनईएफटी। तो एनईएफटी की बात करते हैं दोस्तों, यहां पर क्या कि under RBI NEFT system, RBI के एनईएफटी सिस्टम के अकॉर्डिंग मैक्सिमम लिमिट क्या है इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस की प्रेजेंट टाइम पे। ठीक है, मैक्सिमम लिमिट, तो गाइज नो सीलिंग, आप सभी को पता होगा कि, आ, एनईएफटी का कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, कोई मैक्सिमम लिमिट के ट्रांजैक्शंस भी, ट्रांजैक्शन लिमिट नहीं है। ध्यान से सुनिएगा आप लोगों ने।
एनईएफटी आया था दोस्तों 2005 में। किसके द्वारा लाया गया था ये? RBI के द्वारा लाया गया था। दोस्तों इसका ना तो कोई maximum, no minimum maximum limit, no minimum maximum limit, कोई मिनिमम और मैक्सिमम लिमिट इसका नहीं है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है। 2005 में RBI के द्वारा लाया गया था, no minimum maximum limit. And guys और एक चीज और याद रखना आप लोगों ने, यहां से एक पॉइंट और अपडेट रखना है। एनईएफटी दोस्तों इसमें आपको याद रखना ये नेशनल लेवल का होता है, ये क्या है, नेशनल लेवल पर है। और इसका एक्सेप्शनल कंट्री कहाँ है, तो आपको याद रखना नेपाल, ठीक है, नेपाल। तो नेपाल, इंडो नेपाल, यानी नेपाल में पैसा भेज सकते हैं, था तो ये, अ, अ, नेशनल लेवल पर, बट हम यहाँ पर इसमें इसके थ्रू कहाँ पैसा भेज सकते हैं, तो नेपाल में भेजा जा सकता है इसके थ्रू पैसा। तो ये चीज़ें याद रखना, और इसका मिनिमम मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। और दोस्तों एक चीज़ और याद रखना, एनईएफटी 24/7 अवेलेबल है, यानी कि चौबीसों घंटा सातों दिन, यानी 24/7 अवेलेबल है एनईएफटी, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं गाइस। अगला पॉइंट आपका क्या है, the first regional rural bank was set up in which year in India. सबसे पहला रीजनल रूरल बैंक इंडिया में कब सेटअप किया गया था, in which year in India, ठीक है। सबसे पहले इंडिया में रीजनल रूरल बैंक, गाइस आपको याद रखना है आरआरबी, रीजनल रूरल बैंक, अगर हम इसकी बात करते हैं रीजनल रूरल बैंक, ठीक है, रीजनल रूरल बैंक अगर इसकी बात करें तो 2 अक्टूबर 1975 में, 2 अक्टूबर 1975 में इसकी स्थापना करवाई गई थी। कब? 2 अक्टूबर 1975 में एनईएफटी की स्थापना का, सॉरी माफ कीजिएगा, आरआरबी की स्थापना करवाई गई थी। और एक चीज और याद रखना है, आरआरबी इसके एक्ट क्या है, तो इसका एक्ट है दोस्तों आरआरबी एक्ट 1976, आरआरबी एक्ट 1976, ये ध्यान रखना है, आरआरबी एक्ट 1976, 1976 के अंतर्गत इसकी स्थापना करवाई गई थी यार, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं इसके आगे में आरआरबी के बारे में और अपडेट करते हैं, तो दोस्तों आरआरबी हमारा क्या है, एक, एक ही दिन में 5 जगहों पर आरआरबी की स्थापना हुई थी। सबसे पहला आरआरबी कौन था? प्रथमा ग्रामीण बैंक। प्रथमा कहां पर? मुरादाबाद में। कहां पर? मुरादाबाद यूपी में। उसके बाद गोरखपुर दोस्तों आपको याद रखना है गोरखपुर, ठीक है, भिवानी, भिवानी, ठीक है, मालदा, ठीक है, एंड दोस्तों जयपुर। इन 5 जगहों पर एक ही दिन यानी कि 2 अक्टूबर के दिन ही रीजनल रूरल बैंक की स्थापना हुई थी। सबसे पहला था मुरादाबाद में प्रथमा ग्रामीण बैंक, गोरखपुर, भिवानी, मालदा, जयपुर, ठीक है, 5 जगहों पे। तो कब लाया गया था, सेटअप हुआ था तो नाइनटीन सेवेंटी, अ, सेवेंटी फाइव में, 1975 में। आपसे क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि आरआरबी की स्थापना किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे किया गया था दोस्तों।
आरआरबी की स्थापना किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे? तो गाइज आपको याद रखना है इट्स अ नरसिम्हन कमेटी। किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे? नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे आरआरबी की स्थापना की गई थी उन 1975, 1975 में गाइज, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। इस्टेब्लिशमेंट एक्ट क्या था? आरआरबी एक्ट 76। ओके, ये ध्यान रखना, बहुत कॉमन क्वेश्चन होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। अगला point, what is the minimum limit of investment under the Kisan Vikas Patra? Guys KVP Kisan Vikas Patra की बात करें तो ये 2015 में इसको वापस से रीस्टार्ट किया गया था, ठीक है, ये बंद कर दिया गया था कांग्रेस की गवर्नमेंट, वापस से किसान विकास पत्र को, ठीक है, वापस से स्टार्ट किया गया, ठीक है। इसका मिनिमम, मिनिमम क्या है दोस्तों? Investment under the Kisan Vikas Patra minimum है इट्स वन थाउजेंड रुपीज, एक हजार रुपए इसका मिनिमम है, ठीक है, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है यहां पर, ठीक है। Which of the, uh, which of the new denomination bank notes has motify, sorry माफ कीजिएगा, has note, has, uh, note has motif of Ellora caves. Ellora caves का मोटिफ पूछ रहा है यहां पर, किसका? एलोरा केव्स का। एलोरा केव्स का मोटिफ क्या है? तो दोस्तों याद रखना आपका ये ट्वेंटी रुपीज का नया करेंसी होगा, ठीक है, जिसकी जिसका कलर क्या है दोस्तों? इट्स ग्रीनिश येलो। क्या है कलर? तो ग्रीनिश येलो। एंड दोस्तों इसको ऐसे याद रखना है, और इसका मोटिफ है एलोरा केव्स। क्या है? एलोरा केव्स। यहां पर अगर टेन रुपीज की बात करें, इसका कलर है चॉकलेटी ब्राउन। क्या है? चॉकलेटी ब्राउन। और आ, इसमें अगर और दूसरा पॉइंट क्या है, ये चॉकलेटी ब्राउन है और इसके साथ साथ और क्या अपडेट करना है आपको यहां पर दोस्तों, इसका मोटिव क्या है? कोणार्क सन टेम्पल। क्या है? कोणार्क सन टेम्पल, ठीक है। फिर फिफ्टी रुपीज की बात करें तो फिफ्टी रुपीज में फ्लोरेसेंट ब्लू, क्या है? फ्लोरेसेंट ब्लू, ठीक है। और इसका कल, आ, इसके अगर हम बात करते हैं इसके मोटिव के तौर पर हम्पी द चैरियट, क्या है? हम्पी। हंड्रेड रुपीज का कलर क्या है? लैवेंडर। क्या है? लैवेंडर। और मोटिव क्या है दोस्तों? तो आपको याद रखना है आ, रानी की वाव। क्या है? रानी की वाव, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको, इतने पॉइंट्स यहां से ये अपडेट रखना है। बोलो चीजें क्लियर है यार, हाँ या ना? अगला point, to be to be a promoter, ध्यान सुनेगा, to be a promoter in a small finance bank, to be a promoter in a small finance bank, resident individuals professionals should have, should have how many years of experience in banking and finance. दोस्तों यहां पे स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात की जा रही है। स्मॉल फाइनेंस बैंक को लगाने के लिए 200 करोड़ की रिक्वायरमेंट होती है इनिशियल कैपिटल की। कितने की? 200 करोड़ रुपए की इनिशियल कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। और दोस्तों इस 200 करोड़ की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इन आपको, आपको इसमें 10 साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, दो साल 200 करोड़ के साथ साथ 10 इयर्स का एक्सपीरियंस होगा।
अगर आपको इसमें यहाँ क्या है, to be a promoter in small finance bank resident individuals professional should have how many years experience in banking and finance, कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, लघु वित्त बैंक में प्रवर्तक बनने के लिए। तो गाइस इट्स 10 इयर्स, यहाँ ऑप्शन सी होगा इज द करेक्ट आंसर। 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कितने साल का? 10 साल का। लेकिन अगर यहाँ पर कोई पेमेंट्स बैंक है, कोई पेमेंट्स बैंक है, उसको कितने साल के एक्सपीरियंस होना चाहिए? तो 5 इयर्स के बाद वो किस में बन सकता है? स्मॉल फाइनेंस बैंक में जा सकता है। लेकिन अगर स्मॉल फाइनेंस बैंक बनाना है डायरेक्ट तो आपको 10 साल का अनुभव होना चाहिए फाइनेंस के सेक्टर में या फिर एनबीएफसी के सेक्टर में। एनबीएफसी यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के क्षेत्र में, ठीक है। Next point, small finance bank are licensed under which act? लघु वित्त बैंक किस अधिनियम के तहत लाइसेंस प्राप्त है लघु वित्त बैंक को? तो गाइस देखो, स्मॉल फाइनेंस बैंक और पेमेंट्स बैंक, इन दोनों को लाइसेंस एक ही एक्ट के अंतर्गत एक ही सेक्शन में दिया जाता है। और दरअसल वो सेक्शन कौन सा है? तो वो है बैंकिंग रेगुलेशंस एक्ट 1949 के सेक्शन 22 में मेंशन किया जाता है। किसमें? सेक्शन 22 में मेंशन किया जाता है। Small finance bank are licensed under which act? तो पेमेंट, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के सेक्शन 22 में। किसमें दोस्तों? सेक्शन 22 में गाइस, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। बोलो चीजें क्लियर हैं, यस और नो? आपको ये बेसिक पॉइंटर्स याद होने चाहिए, आपको अपडेट रखना है, ठीक है। अगर यहीं पे हम शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक की बात करते हैं, शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स की बात करते हैं, तो इसको लाइसेंस मिलता है दोस्तों RBI एक्ट 1934 के सेक्शन 2E में इनको मेंशन किया जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला point, the BRBNMPL has been registered as a private limited company under the, दोस्तों BRBNMPL को इनमें से इस किसके तहत एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में पंजीकृत किया जाता है? किसकी? प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के तौर पर पंजीकृत किया जाता है। किसको? BRBNMPL को। तो गाइस उफो, चलो हम आपको बता देते हैं, इसको रजिस्टर्ड किया जाता है कंपनीज एक्ट, यहाँ पे इसका ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है, कंपनीज एक्ट 1956, जो बाद में क्या हो गया था, इट्स 2013, ठीक है, तो इसके अंतर्गत इसको पंजीकृत किया जाता है। तो ये ध्यान रखना BRBNMPL को। BRBNMPL का पूरा नाम है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, BRBNMPL, ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। अगला point guys, national savings certificate is issued by, दोस्तों national savings certificate is issued by किसके द्वारा इश्यू किया जाता है? NSC, reserve bank of India, Post offices, nationalised bank, both B and C या फिर नन ऑफ द अबव। किसके द्वारा इशू किया जाता है नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट? तो गाइस एनएससी इशू किया जाता है पोस्ट ऑफिसेस के द्वारा। किसके द्वारा? पोस्ट ऑफिस के द्वारा। क्या? एनएससी, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखना आप लोगों ने गाइस, यहां पे इतने points. Okay, next point, what is the maturity period of public provident fund? किसका maturity period of public provident fund, PPF. अगर हम बात करते हैं यहां पर पीपीएफ की, किसकी? पीपीएफ की बात करते हैं, तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड की मैच्योरिटी क्या होती है दोस्तों? पीपीएफ आपको याद है मिनिमम एक साल में कितना रुपए, तो 500 रुपीज, और मैक्सिमम कितना जमा कर सकते हैं विद इन वन ईयर, 1,50,000 रुपए। ठीक है, ये आपको याद रखना, मिनिमम 500 रुपए है और मैक्सिमम क्या है, 1.5 लाख रुपए है पब्लिक प्रोविडेंट फंड में। गाइस पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ठीक है, यहां पर मैच्योरिटी पीरियड क्या होती है, तो गाइस इट्स 15 इयर्स। इसका लॉक इन पीरियड क्या होगा, तो लॉक इन पीरियड 7 इयर्स में होगा। क्या होगा, फाइव फाइव ईयर्स का, माफ कीजिएगा, फाइव फाइव ईयर्स के 3 लॉक इन पीरियड दिए जाते हैं। अब तो और, आ, अपडेट हो गया है, बहरहाल आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो लॉक इन पीरियड 5 5 5 ऐसे है, बट आपका मैच्योरिटी पीरियड जो होगा उसका 15 ईयर का होगा। मिनिमम आपको 500 रुपए निवेश करना है, मैक्सिमम आपको 1.5 लाख रुपए का निवेश करना है पब्लिक प्रोविडेंट फंड में। दोस्तों पब्लिक प्रोविडेंट फंड आपको याद रखना है, ठीक है, इसमें हमें क्या मिलता है, टैक्स में रिबेट भी मिलता है, छूट भी दी जाती है। ठीक है, और आपको एक ये अपडेट भी रखना है, अगर आपने पीपीएफ करा रखा है तो ये प्लस पॉइंट है। ठीक है, और इसके ऊपर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है अप्रॉक्स 7% के आसपास है, 7.1 था, I don't know, अभी पता नहीं अप एंड डाउन हुआ होगा, तो जो भी है बहरहाल आपको मिनिमम, आप मैक्सिमम यानी कि इसका टेन्योर 15 ईयर्स का है, मिनिमम 500 रुपये, मैक्सिमम 1.5 लाख रुपए आप एक साल में विद इन, सॉरी, हाँ, विद इन 1 ईयर, एक साल में आपको जमा करना है, पर ईयर करना है, या तो मिनिमम 500 या तो 1.5 लाख। अगला पॉइंट है, what is the minimum deposit per year in Sukanya Samriddhi Yojana. Sukanya Samriddhi Yojana में गाइस, सुकन्या समृद्धि योजना में, ठीक है, मिनिमम डिपॉजिट कितना है, ठीक है, सुकन्या, ठीक है, सुकन्या समृद्धि योजना में, ठीक है, मिनिमम डिपॉजिट कितना है, ठीक है, मिनिमम। तो गाइस सुकन्या समृद्धि योजना किसको सक्सीड करके लाया गया था? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम को। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम को सुकन्या समृद्धि योजना सक्सीड करके लाया गया था, उसी का नाम बदला गया था, बस ऐसे याद रखना आप लोगों ने। ओके दोस्तों, सुकन्या समृद्धि योजना जनवरी 2015 में लाया गया था, 2015 में लाया गया था। ठीक है, सभी यानी कि किसके लिए स्कीम था, ये गर्ल चाइल्ड के लिए था। किसके लिए स्कीम था? गर्ल चाइल्ड के लिए। और इसमें मिनिमम डिपॉजिट कितना था? मिनिमम डिपॉजिट है 250 and what about maximum deposit, तो इट्स 1,50,000 रुपीज।
एक लाख पचास हजार रुपए। तो दो सौ पचास रुपए यहाँ पे मिनिमम था। पहले ये दो सौ पचास वाला जो अमाउंट दिख रहा है ना, पहले ये दरअसल डेढ़ लाख, ए, सॉरी, एक हजार रुपए हुआ करता था, ठीक है। तो गाइज ये रहे आपके आज के top ten banking new banking knowledge के क्वेश्चंस। आपके ऐसे बहुत सारे अलग-अलग स्कीम्स के क्वेश्चंस लेके आएंगे हम आपको, उससे रिलेटेड जितने भी न्यूज़ बनेंगे वो लेके आएंगे। करंट बैंकिंग तो आपका चल ही रहा है यार पेड बैच में, तो आप इससे इनरोल करा सकते हो दोस्तों। ये बैच आपका विथ इंटरव्यू, ये इंटरव्यू के साथ वाला बैच है, ठीक है। आप इसमें इनरोल करा सकते हो और आपको कोड याद रखना है, ठीक है। कूपन कोड आपको अप्लाई करना है, क्या, Y three zero seven, Y three zero seven. आपको हम दिखा देते हैं आप कैसे एनरोल करा सकते हो इसमें। तो आपको जाना है यहाँ पर Adda247 dot com पर, ठीक है। आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होके आएगा, बेसिक इंटरफेस ये है आपका, ये ओपन होके आएगा। आप ऊपर जाना तो देखो ढेर सारे आइकन्स दिखेंगे एग्जाम्स के, बैंक महापैक, बैंकर्स अड्डा, I P, I B P S P O. आपको देखो सबसे नीचे में सेकंड रो में आपको क्या दिखेगा, S B I C B O. S B I C B O पर जाते हो तो दोस्तों ये आपके ऊपर में देखो पैनलिस्ट दिख रहे हैं, हमारे दो SBI के पैनलिस्ट हैं, ठीक है, और, अ, दो हमारे आई बी पी एस के पैनलिस्ट होंगे इंटरव्यू में, ठीक है। यहाँ पर इंटरव्यू की सारी क्लासेस हम ही आपका कंडक्ट कराएंगे, आपके सारे बैंकिंग के news, banking knowledge, current news, current affairs सब कुछ कवर कराने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। आपके जो पैनलिस्ट होंगे उनके भी मॉक क्लासेस होंगे और उसके बाद वन ऑन वन मॉक भी होगा इंडिविजुअल्स। आप इस बैच में इनरोल करा सकते हो दोस्तों। आपको कोड अप्लाई करना है वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के आप इसको इनरोल करा देते हो। तो ये बैच आपका three six seven nine amount से हो रहा है। इस प्राइस को और कम कर सकते हो, एक तरीका है, वो तरीका ये है कि आप क्या करना है, आपको चले जाना है, अ, अ, इसके एप्लीकेशन पर, और एप्लीकेशन पर जाके आपको सेम यही कोर्स अप्लाई करना है इसी कोड के साथ। ये प्राइस क्या होगा, कम हो जाएगा और अप्रॉक्स थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी के करीब में आपका ये बैच होगा, आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो आपकी जो आपकी क्लासेस जो होगी आप ज्वाइन कर सकते हो eight, eight to, uh, eight thirty to nine thirty मेरी क्लासेस होती है मॉर्निंग में। यहाँ पर आपको पहली क्लास सुबह की मिल जाएगी अगर आज इनरोल करा लेते हो आप तो, ठीक है। अगर आपका टारगेट है आई, अ, SBI CBO इस साल क्रैक करना, तो गाइज आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन अपॉर्चुनिटी है, आप देख सकते हो, ठीक है। और, आ, बाकी का और सारे कुछ अगर हो डाउट तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, हम जरूर डिस्कस करेंगे आपसे। ओके दोस्तों, thank you guys, have a great day and, uh, keep it up. और आप ऐसे पढ़ाई रखो, अगर आप जुड़ रहे हो डेली तो ऐसे ही पढ़ाई कंटिन्यूअस, कंटिन्यू करो। और, और कोई हेल्प होगी तो प्लीज़ आप पेज से आप कमेंट करना, हम जरूर डिस्कस करेंगे आपसे। Thank you guys, have a great day, good night, शुभ रात्रि, सब खैर, bye bye, take care, love you to all, have a great day, bye bye.